लग रहा है ना बहुत ही टेस्टी फ्रेंड्स laddu देखने में। ये व्रत त्यौहार पे आप जब भी खाने का मन करे तो इस तरीके से ये laddu बना सकते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं रेनू अपने यूट्यूब चैनल पे आप लोगों का स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही झटपट बन करके रेडी हो जाने वाली ये रेसिपी मैं लेकर के आई हूँ। और ये मतलब कि आपको जैसा कि टाइटल और थंबनेल देखकर तो पता ही चल गया होगा कि ये laddu की रेसिपी मैं किस चीज़ से बनाई हूँ। फ्रेंड्स, घी के खुरचन, जैसा कि हम जब घी निकालते हैं, मलाई रखते हैं, घी निकालते हैं और घी का खुरचन हम लोग फेंक देते हैं ज़्यादातर, उसको यूज में नहीं लेते हैं। तो फ्रेंड्स, इतनी अच्छी रेसिपी घी के खुरचन से बन सकती है जिसका कि आप मतलब कि किसी भी व्रत के टाइम पे या मगर घी को शुद्धता से रखिए। आप जब भी घी को रख रहे हैं तो अच्छे से रखिए, साफ़ तरीके से, तभी आप वो व्रत में यूज कर सकते हैं। तो देखिए, घी के खुरचन की laddu की रेसिपी मैं ले, लेकर आई हूँ जो आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा देखिएगा और बगैर स्किप किए हुए देखिएगा, जिससे कि आपकी भी रेसिपी परफेक्ट बने, बहुत ही जल्दी बन करके रेडी हो जाती है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो चलिए इस रेसिपी को हम बनाते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने घी का खुरचन ले लिया है। हमने आज ही घी निकाला है और घी का खुरचन हमने ले लिया। थोड़ा मतलब कि आप कितना ज़्यादा मात्रा में बनाएं, अगर ज़्यादा है घी का खुरचन आपके पास तो आप ज़्यादा भी बना सकते हैं। और देखिए, हमने घी के खुरचन को अच्छे तरीके से साफ़, मतलब एकदम शुद्ध शुद्धता से मैंने मलाई रखी थी, क्योंकि ये laddu हम व्रत में खाने के लिए बना रहे हैं। तो देखिए, यहाँ पे हमने घी के खुरचन को बाउल में ऐड कर लिया और बाउल में ऐड कर देने के बाद इसको अच्छे से हम रख देंगे और इसके बाद इसको हम रख लेंगे थोड़ी देर के लिए साइड में। और देखिए, हमने क्या क्या रेसी चीज़ें इसमें ऐड करनी है वो हम आपको बता देते हैं। तो यहाँ पे हमने काजू, बादाम और किशमिश ले लिया है और इन सब चीज़ों को हम ऐड करेंगे इसमें। तो चलिए, सबसे पहले इन सब चीज़ों को हम बारीक टुकड़ों में काट लेते हैं। किस तरीके से, मतलब कितने बारीक काटने हैं, सेब अपने आप मन चाहे हिसाब से डाल सकते हैं। अगर आपको थोड़ा ऐसा काटना है कि उसमें दिखे तो थोड़ा मोटे मोटे टुकड़ों में काटिए। अगर नहीं दिखना है, मतलब जैसे कि आपको laddu में दिखाना नहीं है कि ड्राई फ्रूट्स दिखे ना, तो आप इसको कद कूट लीजिए खलबट्टे में या तो फिर मिक्सर जार में पीस लीजिए बारीक। और देखिए, यहाँ पे हमने सिंघाड़े का आटा ले लिया है। सिंघाड़े का आटा हमने खड़े सिंघाड़े से घर पे ही सिंघाड़े का आटा कूट करके बनाया है। और इस सिंघाड़े का आटा हम करेंगे रोस्ट। तो रोस्ट करने के लिए देखिए, इधर हमने गैस के फ्लेम को ऑन करके कढ़ाई रख दी है। कढ़ाई हमारी लगभग गर्म हो चुकी है और अब इसमें हम ऐड करेंगे देसी घी। तो अभी बहुत अच्छे तरीके से हमारी कढ़ाई नहीं ऐड गर्म हुई, देखिए हल्के हल्के से घी पिघल रहा है। और अब इसमें ऐड कर देंगे देसी घी। दो चम्मच हमने देसी घी ऐड किया है। आप कितना मतलब कम ज़्यादा बना रहे हैं उस हिसाब से ऐड करिएगा। घी भी हमारा ये घर का निकाला हुआ ही घी है, देसी घी ऐड कर रहे हैं। देसी घी से बनाई इस laddu को तो बहुत ही अच्छे बन करके रेडी होते हैं फ्रेंड्स। देखिए, हमने यहाँ पे इसमें singhade का आटा जो हमने कूट करके रखा था उसको ऐड कर दिया है।
और singhade को आटे को हम इसको चलाते हुए तब तक भूनेंगे जब तक ये देखने में एकदम गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। लाल जब दिखने लगी हमारा आटा, तब इसको इसको हम तब तक भूनेंगे। इसको प्रॉपर तरीके से चलाते हुए ही हमें इसे भूनते रहना है, जिससे कि ये बहुत ही अच्छी सोनी सोनी खुशबू आएगी फ्रेंड्स। तो laddu खाने में बहुत ही टेस्टी लगेंगे लगेंगे अगर आप इस तरीके से भून करके मतलब पूरी वीडियो को अगर फॉलो करेंगे तो आपके laddu की रेसिपी बहुत ही अच्छी बन करके रेडी होगी। देखिए फ्रेंड्स, अब हल्का हल्का कलर चेंज होने लगा है आटे का और इसको अभी हम इसी तरीके से भूनते रहेंगे जब खूब अच्छे तरीके से ये इसका कलर चेंज हो जाए और ये लाल हो जाएगा आटा हमारा भूनते भूनते, इसका कलर मतलब एकदम चेंज होने लगेगा। तब तक हम इसको प्रॉपर तरीके से भूनते रहेंगे, इसी तरीके से चलाते हुए और गैस की फ्लेम को मीडियम हाई करके रखेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा आटा लगभग भून चुका है और अब इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे, ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो चलिए हम प्लेट में पलट लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने प्लेट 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 में पलट दिया है और इसको अब हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। और जब तक हमारा ये आटा ठंडा होगा, इसको अच्छे से देखिए हमने करछी से फैला दिया है। और जब तक हमारा ये आटा ठंडा होगा तब तक हम इसमें सामग्री ऐड करेंगे। तो देखिए हमने ड्राई फ्रूट्स को बारीक टुकड़ों में काट लिया है और हमने लिया है ये गुड़, क्योंकि ये laddu हम गुड़ के साथ बना रहे हैं तो इसमें हम गुड़ ही ऐड करेंगे। तो गुड़ को देखिए हम ऐसे फोड़ लेंगे। अगर आप मतलब आपके पास जो गुड़ है वो हाथ से नहीं फोड़ रहा है तो आप उसको मोटे किसी भी बर्तन से या तो फिर आप उसको कद्दूकस कर लीजिए या तो फिर मतलब कि बट्टे से या किसी भी चीज़ से उसको कूट लीजिए। तो देखिए इसी तरीके से इसको हम हाथों से थोड़ा सा दबाते हुए अच्छे से मैश कर देंगे तो अच्छे से ये फूट जाएगा सारा गुड़ और खूब अच्छे तरीके से मैश हो जाएगा। और इधर देखिए हमारा आटा भी अब हो चुका है ठंडा, तो अब हम चलते हैं बनाना शुरू करते हैं। तो बनाने के लिए देखिए इसमें हम जो हमने घी का खुरचन रखा था उसमें हम सबसे पहले ऐड करेंगे ये जो आटा हमने भून करके रखा है ना, इस आटे को हम इसमें ऐड कर देंगे। तो खूब अच्छे तरीके से देखिए हम आटे को इसमें ऐड कर देंगे और ऐड कर देने के बाद अब इसमें हम ऐड करेंगे ड्राई फ्रूट्स जो हमने काट करके रखे हैं। तो देखिए हमने ड्राई फ्रूट बारीक टुकड़ों में काटा है और आप चाहें तो इसको पीस करके भी डाल सकते हैं। तो देखिए ड्राई फ्रूट्स भी डाल दिया। अब हम इसमें ऐड करेंगे गुड़। गुड़ आप उतना रखिए कितना मीठा रखना चाहते हैं, अपने हिसाब से गुड़ को डालिएगा। कम मीठा रखना चाहते हैं तो गुड़ कम मात्रा में यूज करिए। आप इसकी जगह पे चीनी भी ऐड कर सकते हैं, गुड़ की जगह पे आप चीनी का भी यूज कर सकते हैं, मगर हम ये गुड़ के साथ बना रहे हैं तो देखिए इसलिए हमने इसमें गुड़ ही ऐड किया है। आप चाहें तो चीनी मतलब चीनी जब ऐड करिएगा तो इसमें पीस करके ऐड करिएगा और खूब अच्छे तरीके से देखिए इसको हम हाथों की मदद से अच्छे से मिलाते रहेंगे। और ये हमारा बाउल थोड़ा छोटा है फ्रेंड्स, तो ये हमारा अगल बगल से गिर रहा है बेटर, तो इसलिए इसको देखिए हमने इधर प्लेट में रख लिया है। और अब इसको खूब अच्छे तरीके से हाथों से मैश करते हुए, आप चाहें तो दोनों हाथों से मिलाएं, बड़े बर्तन में रहता है तो दोनों हाथों से मिलाने में अच्छा रहता है, अभी छोटे बर्तन में है तो इसलिए हमें एक हाथ से इसको मिला लेना है इसी तरीके से।
और फिर मिलाते हुए हम जब प्रॉपर तरीके से मिल जाएगा तब हम इसको चेक कर लेते करेंगे कि ये बांधने लायक हो गया है कि नहीं। फ्रेंड्स, अगर कम लगे तो आप इसमें थोड़ा सा घी भी ऐड कर सकते हैं। जब आपको लगे कि ये मतलब कि अभी सूखा सूखा लग रहा है तो आप इसमें थोड़ा सा देसी घी भी ऐड कर सकते हैं। मगर इसमें हम हम जो ये laddu बनाए ना, इसमें घी ऐड करने की ज़रूरत ज़रा भी नहीं पड़ी है। घी के खुरचन में ही घी पर्याप्त मात्रा में था। जब घी का खुरचन हम निकालते हैं तो जब घी को बहुत अच्छी तरह से छान लेते हैं तब उसमें घी नहीं बचता है। मगर हमने घी को पूरी तरीके से छाना नहीं था, इसलिए हमारे इस खुरचन में घी बचा था, तो इसमें घी ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हमारा laddu खूब अच्छे तरीके से ऐसे ही बंधने लगेगा। तो देखिए कितने अच्छे तरीके से ये laddu हमारे बंध रहे हैं। तो फ्रेंड्स, इसी तरीके से दोनों हाथों से चाहें आप, चाहें एक हाथ से, जैसे भी आपसे हो सके। मैं तो दोनों हाथों से कोई भी laddu बनाती हूँ तो दोनों हाथों से बना लेती हूँ। अगर किसी किसी की आदत होती है ना कि दोनों हाथों से नहीं बना सकते हैं, तो एक हाथ से भी आप इस तरीके से इस laddu को बना करके रेडी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इसी तरीके से हम laddu को आप मतलब साइज़ अपने हिसाब से रखिएगा, बड़ा छोटा आप कितना बड़ा छोटा रखना चाहते हैं अपने हिसाब से। अगर आप बड़े बड़े laddu बनाना चाहते हैं तो, तो बड़े बड़े बना लीजिए, और अगर छोटे छोटे बनाना चाहते हैं तो छोटे छोटे बना लीजिए। फ्रेंड्स, इस तरीके से हम laddu को बना लेंगे। सारे laddu को हम बना करके चलिए रेडी कर लेते हैं। आप चाहें तो यहाँ पे मतलब कि इससे मिठाई भी बना सकते हैं फ्रेंड्स। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारे laddu बन कर के रेडी हो गए हैं। कितने अच्छे लग रहे हैं देखने में। आप ये व्रत के टाइम पे या अदर टाइम पे बनाइए, जैसे कि हमने व्रत के लिए बनाया है फ्रेंड्स, तो इसमें हमने singhade ke Aate का यूज किया है। अब मगर अदर टाइम पे आप बना रहे हैं तो उस टाइम पे आप गेहूं का आटा थोड़ा सा भून करके डाल सकते हैं, तो उससे भी मतलब टेस्ट अच्छा लगता है। और तो देखिए फ्रेंड्स, कितने टेस्टी और कितने अच्छे हमारे laddu लग रहे हैं ना, बहुत ही झटपट बन करके रेडी हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स, चलिए आगे एक और नई वीडियो हम आपसे मिलेंगे, तब तक के लिए Radhe Radhe. Thanks for watching. Please हमारे चैनल को सपोर्ट करिएगा।